आज इस वीडियो में मैंने आपको बताना है बरसाथ के मौसम में आपने परिंदों का कैसे ख्यार रखना है सोर्फूर देनी है या नहीं देनी परिंदों को नहीं आने वाले दोस्तों से रुकेस्ट चेक के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें घंटी का बटन दबाएं ताके मेरे नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके जैसे कि आपको पता है कि बरसाथ का मौसम जो है शुरू हो गया है जब बारशें होती हैं बरसाथ के मौसम में तो नमी जो है बहुत जादा हो जाती है हर चीज के अंदर तो आपने अपने परिंदों को बिमारियों से कैसे बचाना है मरने से कैसे बचाना है उनसे कैसे आपने अथियात करनी है है आपको जो है चार कोईट मैं इसके जो आपना अमबर एक आपने जहाझे है पुछ कहते हैं नहीं देने चाहिए बार्शाद के पानी जो है बहुत जादा मिगदार में निकलता है जब आप कद्दुकश करते हैं सब्जी को एक वर चीज होती है उसके अंदर से और वह जब आप सौफ्ट फूर्ड बनाते हैं और अपने प्रिंदों को देते हैं तो उसके नम्मी बहुत जादा होती है आप साथ से आठ घ पानी निकलता है कद्दुकश करते हैं आप जब सब्जीं वगारा को तो यह तरीका घलत है इस तरीके से आपने नहीं देना इस तरह आपके प्रिंदे जो है बिमार होंगे इसका सही तरीका जो है सोर्ट फूर्ट देने का यह है कि आप जो है बारीक बारीक जो है चूरी क के पास उसको बिल्कुल बारी पीस बनाने चुरी के साथ उससे जो है पानी जो है नहीं निकलेगा और जो है खुश्क रहेगे वो सोफ्ट फूड जब आप बनाएंगे और उस सोफ्ट फूड को आपने डेर से दो घंटे तक परिंदों के पास जो है रखना है उसके बाद आ परिंदों को तो उसके अधर घंड हो जाएंगे और एक माहा के बाद आप दो चैसलेंगे अघरन गॉस्ट फूड नहीं देंगी और एक उन्तारा माजोंगे फाटप जञांगे पास स्यजन जो है इस तरह आप abbiamo रही नहीं करेंगे अगर यास मात COVID को निधे लाजमी देना है वर साथ औस नबर दो में बताना है कि पंक्खा जो है आपने चलाना है बरसाथ के मोसम में ब्रेकर फैन आपने लगाना है प्रिंदों की कलूनी के अंदर इससे ब्रेकर फैन से यह है कि प्रिंदों की उपर ड्रेक्ट हवा नहीं लगेगी जमीन के उपर उसका रूप करना है जमीन से टकरा के कलूनी के अंदर हव कि जो प्रिंदों के अंदर कलूनी में समय लोगी प्रिंदो की वेश्ट की बिमारीया ओंगी बक्टेरिया होगा जो नमी होगी वह बहर निकल जाएगी अग्जास फैन लगाने कि वजह को अपने लाजमी लगाना है एक लिए आपने जो है दरसाद के मौसम में प्रिंदों की कालूमनी के अंदर नहीं चलाना अगर आप एकुल चलाएंगे इससे यह होगा कि नमी बहुत जादा हो जाएगी और प्रिंदे आपकी इस तरह जो है बिमार होंगे नमबर तीन खुराग जो है आपने जब देते थे बरतन में रख देते थे तीन चार दिन पांच दिन तक पड़े रहते थे वो खुराग खाते रहते थे प्रिंदे बरसाद के मौसम में आपने इस तरह जो है नहीं करना थोड़ी खुराग रखें बरतन के अंदर कोशी करें के लिए ना करें कि अभ़ को खित didn K होजए कर लें कि पहिता है इसके अगले São the Heard Teachers ! इसके अभीछें कोय प्रिंदे भी करें इसको साफ कर लें उसके बाद उसके इंदर रखे आप भुराग ढालें और 10 की या हव्ते की क्राग जो आपने बर्साथ के मौसम में नहीं रखनी बर्तारं के अंदर इस तरह बिमारियां फैलेंगी प्रिंदे बिटे करेंगे उसके अंदर नमी होगी वो खुराग जुड़ जाएगी आपस में उसमें फंगस भी लग जाएगी स्पाया दरिंग की तय होती है उसके अगर नहीं करनी है अगरा सफाई नहीं करेंगे तो आपके प्रिंदे जो है इस तरह बिमार होंगे आपने कोशी करनी है डेली जो है सफाई आपने लाजमी अपने प्रिंदों की करनी है पिंजरे है या कलूनी है प्रिंदों की उसके सफाई आपने लाजमी करनी है क्योंकि जो करोवेस्ट होता है वो बरसाद के मौसम में जल्दी खुश्क नहीं होता नमी लब होती है वो पत्ले रंग बिठे करते हैं Сमयन चल्दी फैलती हैं खुश्क कैमल होती है उसमें जर्सीन होते हैं तो आपने परिंदों की कल 주ables बरसाद के मौसम में डेली लाजमी करनी हैं, ताके आपके परिंदे जो है, बिमार ना हों, इस वजह से, अग में आप इहत्यात नहीं करेंगे, तो आपका का नुपसान होगा, आपके परिंदे बिमार हो सब्सक्राइब मर ना भी चुरू हो सबत करनी हैं। ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया अल्ला हाफिज